ही गाइज गुड मॉर्डिंग वेलकम बैग टू माई चैनल कैसे हैं आप लोग आप लोग अच्छे होंगे स्वास्ट होंगे मस्ट होंगे तो अभी सुबा के बज़ गहा है पौने शाथ और मैं अभी से ब्लोग स्टार्ट कर रही हूं श्रिया का स्कूल खुल चुका है श मन्डे था तो तीन से स्कूल चालू और श्रिया का एक से ही चालू हो गया स्रिया चली गई श्रिया का लबुझे मैं कोई वीडियो नहीं बनाई क्योंकि बैस्ता थी सुस्राल में और उसके बाद मैं फिर यहां पर आ गई तो यहां ने के बाद दो चार दिन मुझे घर शही करने समान सल्टाने में लगा अब भी मेरा एक ट्रॉली ऐसे ही पड़ा हुआ है जो कि खाली नहीं हुआ है क्योंकि बाद में मतलब थोड़ा सा उसमें वह आ जाता है बद्बू आ जाता है इस वज़़ा से मैं उसाब छोड़ी हुई हूँ जब धूप अच्छे से निकलेगा तो मैं उसको धूलूंगी और फिर उसे प्रेस करके रखूंगे और जो इधर उदर का समान था डेली उचका कप धिर्याग था तो काफी दिनों से नहीं आये थी इसलिए अप लोग उने ब्लोग में नहीं देखा होगा मेरी साज को और इस वार वो आई है तो अभी तो एक सफ़ता एक सफ़्तन लगवाग भाग। इसी मंगलवार को नोग आये थे एक सप्ता हम लोग को हो गया हुए त तो बने रही है मेरी इस आज की ब्लॉग में और शेयर करूंगे आप लोग के साथ कुछ-कुछ जो मेरा काम होगा सुबह का काम तो होई चुका है और चलिए बने रही है देखिए क्या सब करते हैं और यह कीचन में है यहाँ पर इकारा बना रहे मम्मी के लिए देखिए क्या सब डालें इसमें है और साथ में गूर है और काली मिर्च है यह सब डाल के मम्मी को सुबह-सुबह दिया जाता है कारा लिको उनको खाम हुआ है और खासी हो रही है तो कारा बनाना इनहीं का काम है यही कारा बनाते नीचे जाते हैं स्रयां को छोड़ने के लिए वहां से सारा पत्ती तोर के लाते हैं जितना बिस पत्ती है लाते है और यही बनाते हैं कीवी तो मम्मी की सेवा में सुवा सुवा हाजीर हो जाते है उटके सुद उटके ना अभी आँ किवी और बदां क्या है यह गिलो है दुल्शी क्या है यह गिलो है यह गिलो है यह गिलो है और तुल्शी हम लोग भी पीएंगे हैं जब लोग पीएंगे हैं जब लोग पीएंगे हैं बहुत करवा लेड़ा ना मामी को गिलास में देना चाहिए था पप में दे रहा हैं यह गिलो हैंगे हैंगे करहा हैंगे हैंगे यह गिलो हैंगेश्ट को अगए मेंगे यह कास्ट बाप अपते हैं अग्दूपी गड़ा सम्ट्रा हम लग भी पीते हैं मैं कितना डाल दीया है मैं कितना डाले है थीज़ ले लोग दीया वाव लाव किसलिए रो रहा है किसलिए रो रहा है एपल नहीं खाएगा क्यों क्यों नहीं खाएगा एपल क्यों नहीं खाएगा क्यों नहीं खाएगा क्यों नहीं खाएगा अच्छा नहीं लगता क्या अच्छा लगता है तुमको मैगी नहीं प्रॉट में क्राइसा की मैगी नहीं फॉल में क्या लगता जैसे-की और मूस जैसे और सब आजार लगता है when you are लीची और मैगी अब क्या बदा हाँ कि दरने के लिए तो यहां पर मैं कीचन अगए उखाना बनाने के लिए छह बना रहे हूं साबट मसूर्ज Gr़में राहे हैं? मैं बना रहे हूं यहां बना रहे हूं घंडी निया को मतों है तो बच्यों की लपने सद्टू पराठा दे द्यान हम इपक अपनी छहना पना देदा लूंझ में सद्ट gerek में सद्टू पाथा करने हो गया विछहां और था परसू त detailed मिन दो थे घरांत ज़ा लें जहां अगlor है मेरे दूनों का नहीं है कि आखककी आखका से अब जो बनाई थे आप लोग के साथ सेयर की थी तोड़ा रोई जो साबत मसहुषूष घूनी शुखी होती है यूआ में बनाई थी और साथ में लंच के लिए भिंदी फ्राइच सूखी होती है व्यू होете बच्चों के में मैंने जबिन पराथा दिया था रहाज़क्षी के लन्च में भिंदी की सबसुखी सूखी वाली और रोटी जो कि मैं दी थी तो आँब धोड़ा दिर हम लोग भी आराम करेंगे और मुझे जाना है एक जिगब अलावे में बगल में एक महला में जाना है जहां पे मतलब एक लोग को लर्का हुआ हाई और आज गाना और बजाना है तो वहाँ पर मुझे जाना है तो मैं थोड़ी दिन में जाऊंगी बारवजे का बुलावा है तब तक लला भी श्कूल से आ जाएगा लला आ जाता है सारे 11 वजे तक तो उसको खाना पिना खिलाने के बाद में जाऊंगी और आज से सावन विए स्टार्ट हो गया है क्योंकि आज चार तारीख है चार चुलाई है और दिनमंगल बार जो कि आप लोको बता ही दिये थे तो आज से सावन की भी सुरुवात हो चुकी है और इस सावन जो है 2 सावन हुआ है तो इस बार 20 का ब्रत है जो सावन का सूंबार होता है वह ज्यादा हुआ हूआ यह समयला के निख समनल शावन फेको यह श्वर्पल फेकर स्यचेती हैवं ढूल कम रहे हैं लोग है तो सावन में बंध हो गया तो पहले तो एक ही मन्त होता था तो किसी तरह भी दो मन्त था थो थोड़ा सा सोचके लग रहा है कि दो मन्त थोड़ा सा मुश्किल है लेकिन कोई बात नहीं क्योंकि एक सब्ताजे से हर एक सुमबार पूजा होते होते समय जल्दी ही निकल और 30 अगस्त को उसी दिन सावन खतम होगा तो इस बार दो महने का सावन है और तो मैं सोची काफी दिन हो गया है आप लोग से मिले हुए तो मैं मिल लेती हूँ थोरा सा अपडेट आप लोग को दे देती हूँ तो मैं यहाँ पर आ गई हूँ अपने जगा पर मैं अपने सस्राल माय के घूम के पुरा आ गई हूँ और बहुत अच्छे धंग से सब कुछ कुछ निपट गया मुंदन भी अच्छे ठंग से हो गया हम भी खुब इंजुआई किये काफी लोग आये थे उसी चक्र में वीडियो भी नहीं बना पाती थी क्योंकि थो थोड़ा सा बैस्ता हो जाता है सभी लोग मिलते हैं तो बातचीत में ही समय निकल जाता है पता ही नह घूत करते हैं किया नॉर्मल कुछ जूआ नहीं करते हैं कि को यॵी घूत करते हैं जो होता है मंदीर जाते हैं कि थो मम कहीर तो अब्大家都 है घर में कोई है ऐसे लग लगने लगता है लेखना भी ममी है तो अच्छा रगता है आप बात चीद करते रहते हैं और समय से मैं इस ब्लॉब को ही पेंट कर देती हूं I hope आप लोग को वीडियो अच्छी लगी अगर आप लोग को वीडियो अच्छी लगी तो उसे लाइक करिए कॉमेंट करिए फ्रेंड और फैमली के साथ सेयर करिए चैनल पर नहीं होंगे तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर ली बाइ बाइ